देश की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन vande bharat express एक बार फिर हादसे का शिकार हो गई। तेरह फरवरी को नागपुर से बिलासपुर के बीच चलने वाली vande Bharat express Bhilai railway station से छूटकर अपनी पूरी गति के साथ रायपुर की ओर आगे बढ़ रही थी। तभी सिरसा रेलवे क्रॉसिंग के पास अचानक ट्रेन के सामने गाय आ गई। गाय के आते ही vande bharat express का सामने का हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया। गाय की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे के पाँच मिनट के बाद ट्रेन तत्काल वहाँ से रवाना हो गई। फिलहाल जीआरपी की टीम ने मामला दर्ज कर लिया है। न्यूज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक नागपुर से बिलासपुर को जाने वाली vande bharat express में Cattle Run Over की घटना हुई। ट्रेन नंबर 20826 दुर्ग से सोमवार शाम को रवाना हुई थी। वो जैसे ही शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर सिरसा गेट पहुँची तो ट्रेन के सामने अचानक एक गाय आ गई। 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ट्रेन गाय से टकरा गई तो गाय दूर जा गिरी, तभी ट्रेन को रोक दिया गया। इस घटना में गाय की तो मौत हो गई, वहीं ट्रेन को ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है। आगे के हिस्से पर स्क्रैच आए हैं। रेलवे स्टाफ ने ट्रेन को अच्छे से चेक किया और इसके बाद ट्रेन को बिलासपुर के लिए रवाना कर दिया गया। वहीं रेलवे पुलिस फोर्स ने बताया कि इस केस में कोई मामला दर्ज नहीं किया गया है। अब दोबारा कोई ऐसी घटना ना हो, उसके लिए आरपीएफ की टीम उन लोगों के पास जाएगी जो जानवर पालते हैं। आरपीएफ की टीम उनको समझाएगी कि वो रेलवे ट्रैक के पास जानवरों को घूमने ना दें, क्योंकि जरा सी लापरवाही बड़ी दुर्घटना का कारण बन सकती है। vande bharat express train से जानवरों के टकराने की घटनाओं को रोकने के लिए वेस्टर्न रेलवे ने 620 किलोमीटर से अधिक लंबे मुंबई अहमदाबाद ट्रेन मार्ग पर मेटल बैरियर लगाने का काम शुरू कर दिया है। vande bharat express train भारतीय रेलवे में नए युग की तकनीक को दर्शाती है। यह भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो शताब्दी से भी ज़्यादा यानी कि 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। स्पीड के साथ साथ vande bharat express train अपने शानदार इंटीरियर के लिए भी जानी जाती है। vande bharat express train यात्रियों की पहली पसंद बनी हुई है। यही कारण है कि रेलवे मंत्रालय जल्द ही दिल्ली से पिंक सिटी जयपुर के लिए भी vande bharat express train शुरू कर सकता है। बता दें कि vande bharat express train से दिल्ली से जयपुर पहुँचने में आपको चार घंटे की जगह दो घंटे से भी कम समय लगेगा। इसके मार्च 2023 से पहले शुरू होने की उम्मीद है। आने वाले दो महीने में छः से ज़्यादा vande bharat express train का प्रोडक्शन किया जाएगा। मंत्रालय की प्लानिंग है कि मार्च तक कुल 16 vande bharat express train track पर हों। हालाँकि अगस्त तक 75 vande bharat express ट्रेनों का लक्ष्य रखा गया है। फिलहाल इस रूट के लिए ट्रेन नंबर को लेकर कोई जानकारी जारी नहीं की गई है। दिल्ली और जयपुर के बीच प्रस्तावित vande bharat express train से यात्रा का समय दो घंटे से भी कम होने की उम्मीद है। जयपुर दिल्ली vande bharat express एक सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो जयपुर और दिल्ली के बीच यात्रा का समय को घटाकर एक घंटा पैंतालीस मिनट कर देगी। इसकी कीमत चेयर कार के लिए लगभग 890 से 950 रुपये, वहीं एग्जीक्यूटिव क्लास के लिए 1600 से 1700 रुपये होने की उम्मीद है।
वर्तमान में अन्य भारतीय रेलवे ट्रेनों से दिल्ली से जयपुर पहुंचने में पाँच से छः घंटे लगते हैं। vande bharat express train मौजूदा समय में भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन है। यह ट्रेन महज 52 सेकंड्स में 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकती है। ट्रेन में जीपीएस आधारित इंफॉर्मेशन सिस्टम, सीसीटीवी कैमरे, वैक्यूम टॉयलेट, इसमें पावर बैकअप की फैसिलिटी भी है। यह ट्रेन सुरक्षा कवच से लैस है। इस ट्रेन में पुश बटन स्टॉप की सुविधा भी दी गई है। किसी भी आपातकालीन स्थिति में यह ट्रेन को एक बटन दबाकर रोका जा सकता है।